भगवान श्री गणेश जी की सबसे प्रिय वनस्पति कौन सी है और ये वनस्पति आपके हिंदू समाज में धर्म, पूजा पाठ, तीर्थ, त्योहार या शादी ब्याह, जन्मदिन पर इसका प्रयोग किया जाता है। ये जो वनस्पति है बहुत ही पवित्र और पाक मानी जाती है, परंतु ये वनस्पति आपको भारतवर्ष में हर जगह देखने को मिल जाती है और इसके बारे में हम लोग नहीं जानते कि इसके पीछे क्या रहस्य है और इसका प्रयोग गणेश जी को क्यों किया जाता है और ये गणेश जी के लिए क्यों सबसे प्रिय वनस्पति मानी जाती है और इस वनस्पति में कौन-कौन से गुण पाए जाते हैं और इस वनस्पति का प्रयोग कौन सी बीमारी में किस प्रकार किया जाता है, आदि बातें हम इस वीडियो में आपको आज बताने वाले हैं। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकॉन पर ऑल पर क्लिक कर दें ताकि आने वाली जानकारी आपको सबसे पहले मिल सके। तो स्टार्ट करते हैं इस वनस्पति के बारे में। सबसे पहले कि ये वनस्पति कौन सी है। तो दोस्तों ये वनस्पति सफ़ेद दूर्वा है। ये सफ़ेद दूर्वा बहुत ही ठंडी तासीर की होती है, इसलिए इसका प्रयोग पित्त रोग, जो पित्त रोग होते हैं उनको शमन करने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। तो इसके बारे में हम थोड़ी देर में बताते हैं और उससे पहले हम आपको बताते हैं कि ये वनस्पति गणेश जी को क्यों सबसे प्रिय मानी जाती है और उनकी कोई सी भी पूजा हो उस पूजा में इस दूर्वा का प्रयोग किया जाता है। पौराणिक कथाओं के अनुसार ऐसा माना जाता है कि अल्हनासुर नाम का एक राक्षस था जिसने गणेश जी ने उसको हराया और उसको निगल गए। निगल जाने पर गणेश जी के पेट में बहुत ही जलन और दर्द होने लगा। तब ऋषि मुनियों ने इस दूर्वा को तोड़कर पीसकर और उनको पिला दिया। तब उनके पेट का दर्द शांत हो गया और जलन भी नहीं हुई। तब से ये वनस्पति गणेश जी को सबसे प्रिय मानी जाती है और इस वनस्पति को गणेश जी की पूजा में या उनकी अर्चना में सबसे पहले इसको चढ़ाया जाता है। तो गणेश जी की पूजा में इस वनस्पति को चढ़ाने के बारे में आप क्या जानते हैं, हमें कमेंट बॉक्स में जाके बता सकते हैं। और बात करते हैं इस सफ़ेद दूर्वा के औषधीय गुणों की। तो ये सफ़ेद दूर्वा जो है भारतवर्ष में हर जगह देखने को मिल जाती है और ये हरी दूर्वा में से ही सफ़ेद दूर्वा मिलती है और ये दूर्वा आपको ज़मीन पर पड़ी हुई मिल जाती है। इसकी जड़ें बहुत ही अंदर तक होती हैं। अगर ये दूर्वा खेत में एक बार लग जाए तो ये नष्ट होने का नाम नहीं लेती।
इस दूर्वा में एक बहुत ही विशेष गुण होता है कि ये हवा और ज़मीन के अंदर से नमी खींचने का एक विशेष गुण रखती है। तो सफ़ेद दूर्वा शीतल, ठंडी, कसैली और मधुर होती है। ये कफ, पित्त, जलन को दूर करती है, खांसी को कम करती है और फुंसी, रक्त विकार, जलन का यह नाश करती है। ये बच्चों के लिए पुष्टिवर्धक मानी जाती है। इस दूर्वा में कैल्शियम, फास्फोरस, फाइबर, पोटेशियम और प्रोटीन जैसे तत्व भी पाए जाते हैं। अब बात करते हैं ये सफ़ेद दूर्वा का प्रयोग हम किस प्रकार कौन सी बीमारी में कर सकते हैं। नाक से खून निकलने पर आप इसके रस को दो दो बूंद नाक में टपका देते हैं तो आपका नाक से खून बहना या नक्शे जैसी समस्याओं से भी समाधान हो जाता है। शरीर पर कहीं भी जख्म हो जाता है, आप इसको उखाड़ें और सिलबट्टे पर पीसें और उस पर लेप कर दें तो आपकी जख्म भी भर जाती है और खून भी रुक जाता है। रक्त प्रदर या श्वेत प्रदर होने पर आप इस सफ़ेद दूर्वा का प्रयोग चावल के धोन के साथ करते हैं तो आपके श्वेत प्रदर और रक्त प्रदर में भी काफ़ी फ़ायदा होता है। शरीर पर सूजन हो जाती है या जलोदर, पेट का फूल जाना, पेट में पानी भर जाता है या सर्वांग शोथ या स्वेलिंग हो जाने पर आप सफ़ेद दूर्वा काली मिर्च के साथ पीसकर पिलाने से मूत्र में वृद्धि होकर आपके जलोदर और सर्वांग शोथ मिट जाता है। इसका लेप आप आंखों पे भी कर सकते हैं, आंखों का दुखना और आंखों में जलन भी शांत कर देता है। पेशाब में खून आने की समस्या होने पर आप इसका रस मिश्री के साथ सेवन करें तो आपके पेशाब में खून आना बंद हो जाता है। मलेरिया बुखार में भी इसका प्रयोग अतीस चूर्ण के साथ किया जाता है। मुंह में छाले होने पर आप इसके रस से कुल्ला भी कर सकते हैं। आपके शरीर से भी कहीं से भी खून निकलता हो, चाहे नाक, मुंह या बवासीर, खूनी बवासीर, कहीं से भी आपको अगर शरीर से खून निकल रहा है तो आप इसका रस करीब 50 एम एल खाली पेट सुबह शाम पीते हैं तो आपके शरीर से खून निकलना बंद हो जाता है, क्योंकि ये शरीर से जो पित्त की मात्रा है उसको ये शांत कर देती है। मूत्र कुच्छता, पेशाब धीरे धीरे आना, जलन के साथ आना या रुक रुक के आना आदि समस्या में आप इस दूर्वा को सात माह से जड़ लेकर महीन पीसकर दही के साथ पिलाने से आपके पुराने से पुरानी जो मूत्र कुच्छता है वो मिट जाती है। कुछ लोगों की ऐसी मान्यता है कि बुखार होने पर आप शमशान घाट के जो doob है उसको ले आएं और किसी धागे में बांधकर आप हाथ में बांध देते हैं तो आपके सभी प्रकार के जो बुखार हैं वो चले जाते हैं। पित्त से होने वाली बवन या उल्टी में आप इसका रस चावल के धोन के साथ पिलाते हैं तो।
वाली उल्टी भी शांत हो जाती है। दांत, खाज, खुजली, स्किन प्रॉब्लम होने पर आप इस दूर्वा का रस निकालें और इसका चौगुना आप तेल ले लें और इसको धीमी आंच पर पकाएं। जब पकते पकते तेल से मात्र रह जाए, आप इसको उतार कर किसी शीशी शीशी में भरकर रख लें और खाज, खुजली या कंडुआ रोग होने पर आप उस पर लगाते हैं तो आपको ये सारी समस्याओं से निजात मिल जाती है। जिन लोगों को काम उत्तेजना बहुत अधिक रहती है तो वो लोग भी इस औषधि का प्रयोग कर सकते हैं, उससे उसकी काम उत्तेजना का ह्रास होता है। तो ये जो औषधि है ये शीत मानी जाती है। तो इस औषधि का प्रयोग जो कफ वाले रोग हैं जैसे साइनस या खांसी जुकाम जिनको अधिक रहता है, वो लोग इसका जो प्रयोग है कम मात्रा में करें, बच्चों को इसका प्रयोग ना करवाएं। और जो बूढ़े लोग हैं जिसको अस्थमा हो गया है वो भी इसका प्रयोग ना करें। ये जो लोग पित्तवर्धक लोग होते हैं, जिनको पित्त की मात्रा अधिक रहती है, ज़्यादा पसीना आता है या ज़्यादा शरीर में जलन रहती है, ऐसे लोग इस औषधि का प्रयोग बहुत ही फायदेमंद साबित होता है। तो इस सफ़ेद दूर्वा के बारे में आप लोग क्या जानते हैं और इसका प्रयोग किस प्रकार करते हैं, हमें कमेंट बॉक्स में जाके बता सकते हैं। अगर आप अपने घर बैठे सफ़ेद दूर्वा को मंगाना चाहते हैं तो आप हमारे डिस्क्रिप्शन में नंबर है, उस पर आप कॉल करके सफ़ेद दूर्वा घर बैठे आप मंगवा सकते हैं। तो हम कल फिर मिलेंगे एक ऐसी ही औषधीय जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।